जाति आंकड़ों में यादवों की बढ़ गई जनसंख्या तो टेंशन में आ गए bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी। जी हां, वो बार बार नीतीश कुमार से पूछ रहे हैं पत्रकारों के माध्यम से कि आखिर आप बता दीजिए कि यादव इतने अचानक बढ़ कैसे गए, कहां 8 से 10 परसेंट थे और कहां सीधे 14 परसेंट पहुंच गए, आप ही बता दीजिए मुख्यमंत्री जी। अभी कुछ देर पहले पत्रकारों से कहा कि हम मुख्यमंत्री जी से हमने कल भी पूछा कि कैसे ये लोग इतना बढ़ गए, भूइया मुसहर नहीं बढ़े और यादव इतना कैसे बढ़ गए। यानी कि bihar की जाति जनगणना का जो रिपोर्ट कार्ड आया है उससे तमाम दल जो हैं वो पेशो पेश में है कि आखिर ये हुआ कैसे, किसके कहने पे इस तरीके की रिपोर्ट बनाई गई है, किसके कहने पे ये आंकड़े जारी हुए हैं। तमाम दल अब ये भी कह रहे हैं कि आर्थिक जो सर्वे है वो भी इसके साथ हुआ था, तो वो क्यों नहीं जारी किया गया है। लेकिन कुछ देर पहले जो खबर आ रही है हमारे पास, कुछ देर पहले ये खबर आई है कि बहुत जल्द ही जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ था इसी के साथ उसकी भी रिपोर्ट जल्द ही जो है सार्वजनिक कर दी जाएगी। लेकिन पहले जीतन राम मांझी का सुन लेते हैं कि कह रहे हैं कि यादव इतने जल्दी बढ़ कैसे गए और इतना कैसे हो गए। सुनिए जीतन राम मांझी को।
गणना की विसंगतियों पर बात करते हुए अन्य बातों के अलावा ये भी कहा है कि 1931 में ग्वाला जाति के परसेंटेज था चार पॉइंट समथिंग और आज जब 2022 की जनगणना हुई है उसमें वो चौदह पॉइंट समथिंग है। इतना कैसे बढ़ोतरी उनमें हो गई और दूसरे जातों की जनसंख्या में कमी क्यों हुई है?
हम्म, तो आपको क्या लगता है इसमें क्या सब कास्ट को भी एक जगह मिला दिया गया?
हाँ।
उन उनमें कितना सब कास्ट है यादव में?
उसमें करीब लगता है आठ नौ दस जातियाँ मिलाया हुआ है, सब एक साथ मिला के किया गया
सब एक साथ मिला दिया गया है।
और आपके भू, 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 भुइयां को अलग कर दिया।
है, अलग किया। बात सही, हम तो दो बाकी कोड एक होना चाहिए था, लिख करके भी दिया माननीय मुख्यमंत्री जी को, याद दिलाया उनको और ये भी बताया कि छात्रवृत्ति पहले मुसहर के नाम से आती थी, मुसहर यहाँ लिखे नहीं जाते थे, लौट जाती थी। आप ही ने कृपा करके हम जब मंत्री थे वेलफेयर तो आपको सजेशन दिया था, तो आपने कहा था कि भुइयां मुसहर दोनों एक है। तो।
तो ये थे जीतन राम मांझी। कह रहे कैसे बढ़ गए यादव, आखिर ये रिपोर्ट बनाई किसने है, किस तरीके से बनी है। तमाम सवाल जो हैं और तमाम नेता तमाम दलों के उठा रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री ने कल सर्वदलीय बैठक में कहा कि यदि कोई त्रुटि है तो इसमें सुधार किया जाएगा। लेकिन जो नेताओं का ऐतराज है, जो आपत्ति है, उससे तो यही लगता है कि जो जनगणना है वो पूरी तरीके से हुई नहीं है। आंकड़े जो हैं वो कागज में दर्शाए गए हैं भ्रमित करने के लिए लोगों को।
खास करके पार्टियों को, और इसमें भाजपा ज्यादा भ्रमित होती कहीं ना कहीं दिख रही है। अब देखना यह होगा कि जैसे जैसे समय बीतेगा भाजपा इन आंकड़ों को अपने फायदे के लिए यूज करती है या नीतीश कुमार जिन आंकड़ों को प्रस्तुत किए हैं उसके जाल में भाजपा कहीं ना कहीं फंसती है। इस पर भी हमारी नजर रहेगी। आप बने रहिए हमारे साथ।